Hello everyone, very welcome to NETJRF Solutionist. मैं अभिषेक कुमार झा। कैसे हैं आप सभी लोग गाइस, क्या हाल चाल है? तो हरियाणा असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी आ चुकी है 2 अगस्त को ही, और ये वैकेंसी में लगभग ढाई हज़ार सीट जो है सभी वेरियस सब्जेक्ट्स में डिक्लेयर किए गए हैं। एक बम्पर वैकेंसी है जो कि I think 2019 के बाद अब इस साल रिलीज़ हुआ है 2024 में आकर के। कुल लगभग लगभग 5 साल हो गए इस वैकेंसी को निकलते हुए। इसके पहले हरियाणा के जो एग्ज़ाम्स थे वो 2016 में वैकेंसी निकली थी असिस्टेंट प्रोफेसर की, उसके बाद 2019 में निकली और अभी जाकर के 2024 में ये वैकेंसी रिलीज़ हो रहा है। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि आज का जो नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन में कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो एक एस्पिरेंट को, जो भी इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या जो तैयारी करना चाहते हैं और जो लोग भी सोच रहे हैं कि इसको क्वालिफाई करना है, तो सबसे पहले हमें उन सारी चीज़ों को समझना होगा जो कि इस एग्ज़ाम के लिए जो क्वालिफिकेशंस डिमांड की गई हैं। इस पूरे वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि आपको मैं बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा, तैयारी भी कैसे करनी है इसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। देखिए, हरियाणा में असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम्स होते रहे हैं। एक बहुत ही बेहतरीन स्टेट रहा है जहां पर रेगुलर वैकेंसीज आती हैं, जो एग्ज़ाम करवा करके असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में जो टीचिंग पोस्ट होते हैं प्रोफेसरशिप के, वो भरता है। और बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जहाँ पर मेरिट बेस्ड एग्ज़ाम होता है, लेकिन हरियाणा में मेरिट बेस्ड नहीं बल्कि एग्ज़ाम के थ्रू करवाया जाता है। लेकिन इस बार जो मेजर चेंजेस आए हैं उनके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे कि पहले किस प्रकार का पैटर्न था एग्ज़ाम का और अभी किस प्रकार का पैटर्न है, उन दोनों ही चीज़ों को डिस्कस किया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। बेसिकली देखिए, जो अपना हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन है, ये असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम्स 2024 के नोटिफिकेशन के तौर पर जो है निकाला गया है। और इसकी क्या-क्या चीज़ें हैं मैं आपको बताता हूँ। कारण ये है देखिए कि इतनी भारी मात्रा में वैकेंसी क्यों निकला, क्योंकि आपको पता है कि अगले साल इलेक्शन होने वाले हैं हरियाणा में। आप लोगों ने नीचे इसका टैग भी देखा होगा, इलेक्शन में ही सिलेक्शन लेना है, क्योंकि इलेक्शन के बाद फिर होने वाला नहीं है कुछ, फिर आपको 5 वर्ष तक इंतजार करना पड़ेगा। तो इसीलिए वैकेंसी बहुत भारी निकाली गई है। मैं बताऊंगा सारी चीज़ों को आपको, बट बिफोर that मैं बताता हूं आपको कि देखिए, जो हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन है उसने 2 अगस्त को वैकेंसी रिलीज की, ठीक है। 2 अगस्त को इन्होंने वैकेंसी निकाला है, <clears throat> पब्लिक नोटिस के थ्रू निकाला गया है। तो इसमें कौन-कौन सी बातें हैं, बातें बहुत सारी हैं, लेकिन आपको मैं बताना चाहूँगा कि अगर हमने अभी नहीं लिया सिलेक्शन तो यह बात मान के चलिए आप कि कभी नहीं तो एक बस लिखा हुआ है। ज़रूरी क्या है कि आपको 5 वर्ष तक इंतज़ार करना पड़ेगा, पंचवर्षीय योजना पूरे 5 साल तक फिर इंतज़ार करना पड़ेगा।
तो देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन ने ऑनलाइन एप्लीकेशन निकाला हुआ है एलिजिबल कैंडिडेट्स के लिए जो असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं, जो लोग भी ये सोच रहे हैं कि उन्हें यूनिवर्सिटी में टीचिंग करनी है। कॉलेज कैडर के नाम से यहाँ पर निकलता है, जैसे राजस्थान में निकलता है बिल्कुल वैसा ही। और यहाँ का higher education डिपार्टमेंट जो कि पंचकुला में है वो ये वैकेंसी रिलीज करता है। तो एचपीएससी के थ्रू है, गवर्नमेंट है, ग्रुप बी का एग्जाम है और बहुत ही प्रेस्टिजियस एग्जाम भी है, ठीक है। जानने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार के स्टूडेंट, उनकी रिक्वायरमेंट क्या है इस एग्जाम की, वो सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। मैं इन सब चीज़ों को नहीं पढ़ रहा, आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है, है ना, आपने ऑलरेडी इन सबको पढ़ा हुआ है। मैं आता हूँ सबसे पहले, सबसे ज़रूरी बात क्या है कि एग्ज़ाम का जो जो एप्लीकेशन का स्टार्टिंग डेट है और एप्लीकेशन का जो एंडिंग डेट है वो कब कब रहा है। देखिए, डेट ऑफ पब्लिकेशन यानी कि जो एग्ज़ाम का जो डिक्लेरेशन हुआ है कि भाई परीक्षा होगी, यह दो अगस्त को नोटिफिकेशन दे दिया गया। मैं लेट हूँ, लेट क्यों हूँ मैं आप लोग को बताऊंगा, ठीक है। और सबमिशन के लिए जो डेट विंडो ओपन होगा वो सेवन अगस्त से स्टार्ट होगा, यानी कि अभी आप लेट नहीं हो, सिर्फ मैं नोटिफिकेशन बताने में लेट हूँ। सात अगस्त से स्टार्ट होगा। आज डेट है चार अगस्त का, ठीक है, आज है फोर्थ। अभी आपके पास तीन दिन है, तीन दिन है आपके पास डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट करने का, उन सभी जो डॉक्यूमेंट्स की डिमांड इस एग्ज़ाम के लिए किया गया है उसको आपको इकट्ठा करने के लिए काफ़ी समय भी दिया गया है। लेकिन ये भी ध्यान रखिए कि जो एग्ज़ाम का क्लोजिंग डेट है वो 27 अगस्त को ही रखा गया है। 27 अगस्त को एग्ज़ाम का जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है उसका डेट क्लोज हो जाएगा और 28 अगस्त को ही होने जा रहा है। 28 अगस्त को ही होने जा रहा है NTA UGC NET का एग्ज़ाम भी, जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ था जून टर्म का, ठीक है। ओके, तो ये दो बातें हो गई कि एग्ज़ाम का जो एप्लीकेशन है वो सात अगस्त से पढ़ना शुरू होगा और 27 अगस्त तक आप इसे भर सकते हैं, यानी आपके पास टोटल रहेंगे 20 डेज, 20 दिन आपके पास रहने वाला है इस एप्लीकेशन को भरने के लिए। कहाँ पर आपको जाना है? आपको कमीशन की वेबसाइट पर जाना है, W W dot H P S C dot G O V dot in पे जाना है। ये है वेबसाइट का नाम। इसी वेबसाइट पर जाकर के आपको अपना एप्लीकेशन फिल करना है, ठीक है। ओके, अभी हम आगे बढ़ते हैं। अब हम उन चीज़ों को समझेंगे कि देखिए यहाँ पर कुछ बातें बताई गई हैं कि जो भी कैंडिडेट अगर अप्लाई करते हैं, जिनको भी अप्लाई करना है, एग्ज़ाम देना है, ध्यान रखिए कि जितना ज़्यादा, जितना अधिक से अधिक हो सके आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सही होने चाहिए।
ट्रू होने चाहिए, कोई फॉल्स उसमें डॉक्यूमेंट ना हो, ध्यान रखिए, क्योंकि आपका जो डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा वो इंटरव्यू के बाद ही होगा। मतलब जब अगर आप इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई करते हैं तो ही चेकिंग की जाएगी। अगर आप क्वालिफाई कर गए और इंटरव्यू भी आपका हो गया और डॉक्यूमेंट चेक होगा, अगर कोई गलती निकली तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। ये हर जगह होता है, ये यूपीएससी में भी होता है और स्टेट पीएससी में भी ये देखने को मिलता है। ठीक है, तो ध्यान से आपको एप्लीकेशन भरना है बहुत ही आराम से। अप्लाई कैसे करना है मैंने आपको बताया कि आपको एचपीएससी की, हरियाणा पीएससी की वेबसाइट पर जाना है। क्लोजिंग डेट ध्यान रखिए कि लास्ट डेट जो है वो 27 अगस्त को रखा गया है। ठीक है, शाम को पाँच बजे बंद हो जाएगा। अमूमन रात को बारह बजे बंद होता है विंडो, लेकिन बारह बजे नहीं, शाम को पाँच बजे ही बंद हो जाएगा विंडो। तो आपको पाँच बजे से पहले पहले जो है वो एप्लीकेशन फिल कर लेना है 27 को। आगे बढ़ते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि देखिए कितनी वैकेंसीज आई हुई हैं। तो हरियाणा का जो higher education डिपार्टमेंट है उन्होंने ये वैकेंसी रिलीज़ किया है। तो देखिए वैसे तो बहुत सारे वैकेंसी आई हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा वैकेंसी आया हुआ है, अगर मैं आपको बताऊं तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी अभी तक आया हुआ है इंग्लिश में। टोटल छः सौ तेरह, छः सौ तेरह पोस्ट आया हुआ है इंग्लिश में टोटल, जबकि geography में भी कम नहीं आया है, तीन सौ सोलह पोस्ट आया है। तीन सौ सोलह पोस्ट आया, थ्री सिक्सटीन, मतलब इतनी ज्यादा वैकेंसी हरियाणा जैसे एक छोटे स्टेट में ये अनएक्सपेक्टेड है। इतनी वैकेंसी जनरली उत्तर प्रदेश में भी नहीं आती है, बिहार में भी नहीं आती है, मध्य प्रदेश में भी नहीं आती है, लेकिन हरियाणा ने इस बार इतनी बम्पर वैकेंसी निकाली है। स्पेशली अगर आप इंग्लिश को देखेंगे या geography को देखेंगे तो geography में जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं उनके लिए टोटल 181 सीट निकाला गया है। टोटल 181 है ना, टोटल एक सौ इक्यासी, वन एटी वन सीट निकाली गई है। जबकि अगर हम बात करें इसमें एससी कैटेगरी के लिए 48 सीट है, ओबीसी कैटेगरी के लिए 49 है। इसमें ओबीसी में दो कैटेगरी, एक बीसी है, एक आरसीबी है, ये आपको डिटेल नोटिफिकेशन में देखना होगा। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए भी 30 सीट रिजर्व रखा गया है। और आपको पता ही है कि हरियाणा में एसटी नहीं है, यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स नहीं है, दिल्ली में नहीं है, हरियाणा में नहीं और पंजाब में नहीं है। ठीक है, तो इसलिए वहां पर एसटी की सीट्स नहीं है, सिर्फ एससी की सीट्स हैं, जनरल की सीट्स हैं, ओबीसी की हैं और ईडब्ल्यूएस की सीट्स हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए मेंशन किया गया है।
ठीक है, अगर आप दूसरे स्टेट के हैं, आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी कैटेगरी में हैं, आप हरियाणा में जैसे ही अप्लाई करेंगे आप वहाँ पर जनरल कैटेगरी में फाइट करेंगे। जनरल कैटेगरी में यानी कि जो 181 सीट है इसमें आप फाइट करने वाले हैं। ठीक है, तो ये हो गया यहाँ की टोटल वैकेंसीज। और भी सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पर, जैसे आप देखिए बॉटनी में टोटल 98 सीट है, केमिस्ट्री में 123 सीट है, कॉमर्स में 153। कॉमर्स में ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं लेकिन उसमें सीट कम आई है, है ना, एज कंपेयर टू geography. और इकोनॉमिक्स में देखिए यहाँ पर 43 सीट्स हैं, कंप्यूटर साइंस में भी 47 सीट हैं, डिफेंस स्टडीज़ में 23 सीट्स हैं, राइट। इसके अलावा आप देखेंगे इन्वायरमेंटल साइंसेज में बहुत कम सीट है, सिर्फ सात सीट आई है। फाइन आर्ट में बहुत कम सीट आया, सिर्फ सात सीट आया है। जबकि हिंदी में 139 सीट जो है रिलीज किए गए हैं। हिस्ट्री में भी 123 सीट है, होम साइंस में 28 सीट है, मास कम्युनिकेशन में 8 है, मैथमेटिक्स में 163 है और म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट में और म्यूजिक वोकल में अलग अलग सीट्स हैं, 8 और 6 हैं। फिलोसफी में 3 सीट्स हैं ओनली, फिजिकल एजुकेशन में 26 हो गया, फिजिक्स में 96 हो गया, पॉलिटिकल साइंस में हो गया 81, साइकोलॉजी में 85 हो गया, पंजाबी में 24 हो गया, संस्कृत में 12 हो गया, टूरिज्म में भी एक सीट आई है और वो भी रिजर्व कैटेगरी में ही I think, yes R C B C B में, बैकवर्ड क्लासेस में बी सी बी में आया हुआ है। जबकि जूलॉजी में टोटल 91 सीट्स आई हैं। अगर आप टोटल सीट्स की संख्या देखेंगे तो 2424 है ना, two four two four, two four two four seats. अगर हम इसको राउंड फिगर कर लें तो लगभग लगभग ढाई हजार सीट्स हैं, लगभग लगभग ढाई हजार सीट्स। इतनी बड़ी वैकेंसी आई हुई है, इसलिए मैंने कहा कि बम्पर वैकेंसी आई है। अगर इलेक्शन है तो सिलेक्शन भी है, आपको लेना पड़ेगा। सीट्स के बाद बात करने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और क्वालिफिकेशन की बात करते हैं कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन होने चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले तो देखिए असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए आपको पता ही है, है ना, UGC NET का एग्जाम होता है ऑल इंडिया लेवल पर। आप सिंपल सी बात है, असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ेगा। उसको क्वालिफाई आपने किया होगा, आप एलिजिबल हैं। सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। इसके अलावा आपका अगर सेट है, है ना, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वो उसी स्टेट का होना चाहिए। आप दूसरे स्टेट के सेट क्वालिफाइड है तो वहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक। चूंकि हरियाणा में सेट का पेपर नहीं होता है, सिर्फ एचटेट का पेपर होता है, तो इसका मतलब ये है कि आपके पास UGC NET या जेआरएफ या पीएचडी होना चाहिए। ये एक आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। लेकिन उसके पहले आपके पास 55% मार्क्स के साथ मास्टर्स होना कंपलसरी है। 55% रिजर्व कैटेगरीज में 5% का रिलैक्सेशन है, 5% का आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ठीक है, रिजर्व कैटेगरीज में। बाकी आप जनरल कैटेगरी में हैं तो आपको 55% ही कंसिडर किया जाएगा। अगेन I must say कि अगर आप किसी दूसरे स्टेट से हैं, है ना, आप पंजाब से हो, आप उत्तराखंड से हो, आप हिमाचल से हो, आप जम्मू कश्मीर लद्दाख से हो, या आप राजस्थान से हैं, आप उत्तर प्रदेश से हैं या मध्य प्रदेश से हैं, आप गुजरात से हैं, बंगाल से हैं, कहीं से भी हैं, अगर आप हरियाणा में पेपर देने जाएंगे तो you will be considered as a general candidate, आप वहां पर सामान्य वर्ग में ही कंसीडर किए जाएंगे। ठीक है, ओके। तो ये बात हो गई एसेंशियल क्वालिफिकेशंस की। इसमें देखिए साफ-साफ लिखा हुआ है कि नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट आपका क्वालिफाई होना चाहिए, जैसे कि, अ, ugc जो कंडक्ट करवाती है, या आपके पास पीएचडी डिग्री का अवार्ड होना चाहिए। रेगुलर मोड में पीएचडी डिग्री आपके पास होनी ज़रूरी है, पार्ट टाइम नहीं चलेगा, रेगुलर मोड में चाहिए। साफ-साफ लिखा गया है कि अगर आपका पीएचडी है तो वो रेगुलर मोड में होना चाहिए। The PhD degree of candidate has been awarded in a regular mode, साफ-साफ लिखा हुआ है। और पीएचडी थीसिस भी आपका इवेल्युएट होना चाहिए at least two external examination, जो एग्जाम, अ, आते हैं एग्जामिनर्स है ना, वाइवा वगैरह होता है तो उसमें भी होना चाहिए, सब कंपलसरी है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो और भी, अ, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे कि है ना, ये सारे क्वालिफिकेशंस की चीज़ें हैं, आप इसको ठीक से पढ़िएगा। हम बात करेंगे अब रिलैक्सेशन की। जैसा कि मैंने कहा कि 5% का रिलैक्सेशन हर एक एग्जाम में मिलता है। अगर आपका 55% है तो ये जनरल कैटेगरी के लिए 50% हो जाएगा उन लोगों के लिए जो, जो बेसिकली आते हैं रिजर्व कैटेगरीज में, जिनका आरक्षण में नाम रहता है, ठीक है, उस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा और जो बातें हैं, जरूरी बात, जरूरी बात क्या है आपके मन में आ रहा होगा कि यार एग्जाम कैसे होगा, सारी चीज तो ठीक है बट एग्जाम कैसे होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा। इसी पैटर्न को लेकर के बहुत सारी दुविधाएं स्टूडेंट्स के पास, और मैं वीडियो बहुत लेट से बना रहा हूं, मुझे पता है, इस चीज़ के लिए मैं आप लोगों से माफ़ी भी मांगता हूं क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिजी था, बिजी था एक ज़रूरी काम में, आप लोगों के लिए ही वो काम मैं कर रहा था। तो उस काम को करते हुए मुझे लगभग लग गए एक हफ्ते लग गए, मैंने कोई क्लास नहीं लिया, ना यूट्यूब क्लास लिया, ना कहीं पर भी मैं क्लास ले पा रहा था, ठीक है। लेकिन आज मैं फ्री हो गया हूँ और इसलिए आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक। तो मैं बताऊंगा आपको कि परीक्षा का पैटर्न क्या है, स्कीम ऑफ एग्जाम क्या है, यानी कि जो परीक्षा होगी, परीक्षा में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बदलाव हुआ है। क्या बदलाव हुआ है समझ लीजिए। सबसे जरूरी चीज क्या है, परीक्षा में बदलाव क्या हुआ है। देखिए, अभी तक हरियाणा में जो एग्जाम्स होते थे असिस्टेंट प्रोफेसर के, वो होते थे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्नों के द्वारा लिया जाता था, ठीक है। 2016-17 में जब एग्जाम हुआ था हरियाणा का, तो मैंने भी दिया था, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थे, काफ़ी लो लेवल का उसका क्वेश्चन था, नेट के कंपैरिजन में काफ़ी लो था। 100 क्वेश्चन आते थे, 100 क्वेश्चन होते थे, सिर्फ एक पेपर होता था, उसी में एक आध दस पाँच क्वेश्चन हरियाणा से भी होते थे, बाकी पूरा आपका UGC NET का सिलेबस वहां पर फॉलो किया जाता था।
दूसरा एग्जाम शायद 2019 में हुआ है, I think, ठीक है, 19 में ही हुआ है, 18 या 19 में हुआ है, और उसमें भी सेम ऐसा ही पैटर्न था एग्जाम का, एमसीक्यूज आए थे वहां पर भी। लेकिन अब उसके बाद ये लंबे समय के बाद ये एग्जाम हो रहा है जो कतई भी एमसीक्यू बेस्ड नहीं है। इस बार क्या हो गया है, आपका exam pattern MCQ plus subjective and interview के बेस पर हो गया। इंटरव्यू पहले भी था, पहले भी जो एचपीएससी है वो स्क्रीनिंग टेस्ट करवाती थी, मतलब एमसीक्यू बेस्ड, उसमें जो कैंडिडेट्स मेरिट्स में आते थे उन मेरिट्स की लिस्ट बनती थी और फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता था। थ्री एक्स स्टूडेंट जाते थे, मान लीजिए अगर 10 सीट है तो 30 स्टूडेंट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता था। ठीक, इस बार परीक्षा में बदलाव हुआ है। अब देखिए क्या बदलाव हुआ है। सबसे पहला बदलाव हुआ है कि आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, ठीक है, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा जिसमें होंगे नंबर ऑफ एमसीक्यूज, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे कितने, 100, कुल 100 प्रश्न होंगे। ये कौन सा है, ये स्क्रीनिंग टेस्ट है, 100 प्रश्न होंगे, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन कितना मिला इसके लिए, 2 घंटे मिले हैं, यानी कि आपको समय मिलता है 120 मिनट का मिलता है, 120 मिनट का मिलता है। टोटल मार्क्स कितने मिलते हैं, 100, यानी कि हर क्वेश्चन एक नंबर का होने वाला है और सभी क्वेश्चन के इक्वल मार्क्स होंगे। इसका मतलब ये है कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई नकारात्मक अंकन इसमें नहीं रखा गया है। इसका मतलब ये है कि अगर आप एग्जाम देते हैं तो इस परीक्षा में आपके लिए कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है। 100 क्वेश्चन में से 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए, लेकिन ध्यान रखिए ये स्क्रीनिंग टेस्ट है। अब इसका मतलब क्या हुआ, ये तो आपने देख लिया कि ये क्या है, लेकिन इसका मतलब क्या हुआ। स्क्रीनिंग टेस्ट उसे हम कहते हैं जब भी कोई कैंडिडेट, जैसे इसको प्रीलिम्स समझिए आप, क्या समझिए, प्रीलिम्स समझिए। जैसे यूपीएससी में क्या होता है, मैं आपको थोड़ा सा बोर्ड पे लिए चलता हूं। जैसे यूपीएससी में क्या होता है आपको पता ही होगा, यूपीएससी आजकल काफी चर्चा में है। क्यों चर्चा में है आपको ये भी पता होगा। यूपीएससी कैसे एग्जाम कंडक्ट करवाती है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, यानी कि संघ लोक सेवा आयोग, ठीक है। केंद्र सरकार क्या करती है कि आईएएस आईपीएस की वैकेंसीज निकालती है, वैकेंसीज निकालती है और उसके लिए एग्जाम करवाती है। तो इनका एग्जाम जो होता है वो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले होता है पीटी, इसको कहते हैं प्रीलिमिनरी टेस्ट, पीटी बोलते हैं, प्रीलिमिनरी टेस्ट होता है, ठीक है। इस टेस्ट में क्या होते हैं, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं 100 और वो नेगेटिव मार्किंग करवाते हैं। जो कैंडिडेट प्रीलिमिनरी एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं, जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई कर लेते हैं, मेरिट लिस्ट में आ जाते हैं, फिर उनको दिया जाता है, क्या दिया जाता है, मेंस का एग्जाम होता है।
मेंस का होता है। इसको हम मुख्य परीक्षा भी कहते हैं। क्या बुलाते हैं? मुख्य परीक्षा भी कहते हैं इसको हम, ठीक है। तो मेंस का क्या है यहां पर, हमारे इस एचपीएससी में मेंस का जो सेक्शन हो जाएगा, मैं आता हूं उसके ऊपर। तो यूपीएससी पीटी करवाती है, इसी को हम स्क्रीनिंग टेस्ट कहते हैं, इसी को हम प्रीलिमिनरी एग्जाम भी कहते हैं। जो कैंडिडेट पीटी क्वालिफाई करते हैं वो मेंस में जाते हैं, आंसर राइटिंग करते हैं। मुख्य परीक्षा क्या क्या विषय होता है, इसमें आंसर राइटिंग होती है, ठीक है। क्या करते हैं, आंसर राइटिंग होता है। आंसर राइटिंग में क्या होता है, सब्जेक्टिव। यहां पर आपको प्रश्न दिए जाएंगे, उन प्रश्नों के उत्तर आपको लिखने होते हैं। 200 शब्दों में प्रश्नों के उत्तर लिखने होते हैं आपको, ठीक है। इसकी तैयारी के लिए बच्चे दिल्ली आते हैं, है ना, दिल्ली आते हैं और यहाँ तैयारी करते हैं, कोचिंग वगैरह ज्वाइन करते हैं। दिल्ली इस वक्त काफ़ी चर्चा में, आपको पता ही होगा करोलबाग इंसिडेंट ओल्ड राजेंद्र नगर में जो हुआ ओआरएन में। लेकिन अभी फिलहाल के हम ये समझेंगे कि मेंस को क्वालिफाई करने के बाद क्या होता है, इंटरव्यू होता है, है ना, इंटरव्यू होता है। यानी कि जो पीटी क्वालिफाई करेगा वह मेंस में जाएगा, जो मेंस क्वालिफाई करेगा वो इंटरव्यू में जाएगा, और जो इंटरव्यू क्वालिफाई करेगा, ठीक, इसमें कोई क्वालिफाई या डिस्क्वालीफाई नहीं होता है, इसमें मार्क्स मिलते हैं। तो मेंस का और इंटरव्यू का मार्क्स क्या होता है, ऐड होता है। जब ये मार्क्स ऐड हो जाते हैं, इन दोनों मार्क्स को ऐड किया जाता है। जब ऐड हो जाता है तो टोटल नंबर बनता है, ठीक है, टोटल नंबर बनता है। और फिर जिसका भी उस टोटल नंबर के अकॉर्डिंगली मेरिट में नाम आएगा, नंबर ऑफ सीट्स के अकॉर्डिंग, उनका सिलेक्शन फाइनल हो जाएगा। एग्जैक्टली बिल्कुल इसी प्रकार की परीक्षा एचपीएससी ने भी रखी है। अभी कुछ टाइम पहले वहां पर जो पीजीटी के कुछ एग्जाम्स हुए थे, स्टूडेंट ने बताया था मुझे कि पीजीटी के कुछ एग्जाम्स हुए थे और पीजीटी के उस एग्जाम्स में कुछ रिटन टाइप का एग्जाम हुआ था। तो ये एक्सपेक्टेड था, एक्सपेक्टेड था कि हो सकता है इस बार का जो एचपीएससी का एग्जाम है असिस्टेंट प्रोफेसर का, वो भी कहीं सब्जेक्टिव ना हो जाए, लिखने वाला ना हो जाए। तो बिल्कुल देखिए एचपीएससी ने मूड बना लिया था, हरियाणा आयोग ने मूड बना लिया था कि भाई इस बार तो आपको लिखना है, अब आपको सिर्फ जो है रट करके या फैक्ट से एग्जाम नहीं क्वालिफाई करना है। बहुत अच्छी बात है, मैं इस चीज़ का बहुत welcome करता हूं। देखिए इससे क्या होगा कि इससे डिजर्विंग कैंडिडेट्स, जो भी कैंडिडेट्स है ना नॉलेजेबल होंगे, जो भी कैंडिडेट्स किसी भी विषय का अच्छा जानकारी रखते हैं, उन्हीं का सिलेक्शन होगा, बिल्कुल फेयर सिलेक्शन होगा। आते हैं हम लोग अपने टॉपिक के ऊपर, हम डिस्कस करेंगे कि जो अपना, अब ये देखिए ये हो गया आपका स्क्रीनिंग टेस्ट। तो मैंने कहा कि 100 क्वेश्चन होंगे, 120 मिनट आपको यहां पर मिलेंगे, आपको इसको क्वालिफाई करना है।
इसका मेरिट में नंबर ऐड नहीं होगा। जो स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे, अब देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, जो स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे इसमें नंबर ऑफ ऑप्शंस पांच रहेंगे। There will be no four options, A B C D और एक ई ऑप्शन भी ऐड रहेगा। इस साल राजस्थान के असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम में भी ई वाला ऑप्शन ऐड किया गया था, ठीक है। तो पांच ऑप्शंस जनरली अब हर स्टेट में क्या हो रहा है, पांच ऑप्शंस आ रहे हैं, तो यहाँ पर भी फाइव ऑप्शंस रख दिए गए हैं, ठीक है। आपको सारे ऑप्शंस अटेम्प्ट करने हैं, मतलब जो सही है सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। इसमें यह भी ध्यान रखिए कि अगर इसमें क्या है लिखा है, if if a candidate is attempting a question she और he shall have to darken the appropriate circle. जैसे सर्कल होगा, ए का सर्कल होगा, फिर बी का सर्कल होगा, फिर सी का सर्कल होगा, ऐसे करके डी का होगा, फिर ई का होगा। तो कोई सर्कल आपको क्या करना है, भरना है, A B C D. And if not attempting a question then she he shall have to darken E circle. अगर आप कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप कोई भी, आपको लगता है कि ए ए सही है तो ए कर देंगे, लगता है बी सही है तो बी कर देंगे, सी है तो सी या डी है तो डी। लेकिन अगर आपको लगता है कि कोई भी उसमें से दिया गया ऑप्शन नहीं सही है तो आपको ई करना ही करना है। अगर नहीं करेंगे तो क्या होगा, if none of the five circles is darkened one fourth mark shall be deducted. अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किया तो नंबर कटेंगे, ऐसे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किया उस क्वेश्चन को, A B C D E में से अगर नहीं अटेम्प्ट किया, छोड़ दिया, आपको नहीं आ रहा तो आपने छोड़ दिया, तो वन फोर्थ नंबर कट जाएगा, एक बटा चार नंबर कट जाएगा, नेगेटिव मार्किंग, ठीक है। क्या हो जाएगा, नेगेटिव मार्किंग हो जाएगा। तो इसलिए आपको अटेम्प्ट करना पड़ेगा स्क्रीनिंग टेस्ट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आगे देखते हैं क्या चीज है, है ना। Any candidate not darkening any of the five circle in more than ten questions shall be disqualified. अगर आपने लगभग, है ना, एनी फाइव सर्कल को पांच सर्कल से ज्यादा अगर आपने नहीं अटेम्प्ट किया तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे एग्जाम में से। तो इसका मतलब क्या है, सौ के सौ क्वेश्चन के बबल को भरना है, फिल करना है।
अगर आपने एचपीएससी के एग्जाम में जो स्क्रीनिंग टेस्ट है, अगर उसमें पांच ऑप्शन में से जो आपको समझ में आ रहा है भर देना है, नहीं करेंगे तो नंबर कटेगा। और अगर लगातार पांच आपने ऐसे कर दिए, छोड़ दिए पांच क्वेश्चन, टोटल पांच क्वेश्चन सौ में से, तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो डिस्क्वालीफाई नहीं होना है, आपको एग्जाम में पूरा क्वेश्चन करना है। One fourth mark will be deducted for each wrong answer, और आपका one fourth mark will be deduct हो जाएगा, यानी कि एक बटा चार नंबर आपका कटेगा। ऊपर नहीं लिखा था नेगेटिव मार्किंग, लेकिन नीचे लिखा हुआ है कि नेगेटिव मार्किंग भी होगी, यानी कि नकारात्मक अंकन होगा। मैंने शुरू में कहा कि नहीं होगा क्योंकि ऊपर लिखा नहीं था, लेकिन अभी यहाँ पर दिख गया कि नकारात्मक अंकन है यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन क्या होने वाला है। तो मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन है कि ओनली इन इंग्लिश लैंग्वेज में कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे, कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जो सिर्फ इंग्लिश में होगा, सिर्फ हिंदी में होगा या दोनों में होगा, देख लीजिए। तो ओनली इन इंग्लिश लैंग्वेज में होगा botany, computer science, defence studies, environmental science, chemistry, home science, mathematics, physics and zoology, ठीक है। और बाइलिंगुअल कौन से होंगे एग्जाम्स, बाइलिंगुअल में कौन सा हो जाएगा, तो बाइलिंगुअल में यानी कि इंग्लिश में भी और हिंदी में भी रहेगा, कॉमर्स रहेगा, इकोनॉमिक्स रहेगा, फाइन आर्ट्स रहेगा, मास कम्युनिकेशन रहेगा। चलिए geography के स्टूडेंट को रिलीफ मिल गया है, geography भी बाइलिंगुअल आपको मिलेगा। हिस्ट्री भी, म्यूजिक भी, म्यूजिक दो टाइप के हैं, physical education, political science, psychology, philosophy and tourism bilingual होंगे, सिर्फ यही सब्जेक्ट बाइलिंगुअल होंगे। इसके अलावा और कौन-कौन से लैंग्वेज हैं, the language subject such as English, Hindi, Sanskrit, Punjabi, ये उन्हीं के रेस्पेक्टिव लैंग्वेज में होंगे। जैसे अगर इंग्लिश का पेपर है तो इंग्लिश में होगा, हिंदी का पेपर तो सिर्फ हिंदी में होगा, संस्कृत है तो सिर्फ संस्कृत में होगा, पंजाबी है तो सिर्फ पंजाबी में होगा। There will be no Hindi और इंग्लिश सेपरेटली, ठीक। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कैंडिडेट फोर टाइम्स, यानी कि वो कैंडिडेट्स जो एग्जाम क्वालिफाई करेंगे four times number of the advertised post. मान लीजिए जैसे अगर दस सीट आई है तो इंटू फोर होगा, यानी कि चालीस, चालीस लोगों को बुलाया जाएगा for the next stage, next stage of the selection process, जिसमें कि बेसिकली आपका क्या होगा, सब्जेक्टिव। तो geography में कितना था, तीन सौ सोलह पोस्ट था, तो तीन सौ सोलह गुणे चार कर लीजिए, अपने टोटल पोस्ट में से गुणे चार इंटू फोर कर लीजिए, उतने नंबर ऑफ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो तीन चौका बारह, तो ऐसे ऐसे हो गया, ठीक है, और सोलह चौके चौंसठ हो गया, तो बारह चौंसठ लगभग मान लीजिए तेरह सौ लोगों को बुलाया जाएगा, ठीक है। अच्छी संख्या है, खराब संख्या नहीं है।
ठीक है, मेंस के लिए बुलाया जाएगा। अब देखिए अगला क्या है, in case, in case where the total number of applicant is less or nearly 4 times of the number of advertised post, the commission reserve its right to call the candidates directly for the subject knowledge test. अगर किसी सब्जेक्ट में उतने नंबर ऑफ स्टूडेंट क्वालिफाई नहीं कर पाए तो वो क्या करेंगे, वो उन लोगों को बुला लेंगे डायरेक्टली जितने भी लोगों ने स्क्रीनिंग टेस्ट दिया हुआ है, क्योंकि उनका मेरिट ऑटोमेटिकली डाउन जाएगा। ठीक है, इसके अलावा the marks obtained by the candidate in the screening test will not, screening test will not be counted for final selection because it is only a short listing of the candidate for the subjective knowledge test. यानी कि ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, यानी कि अगर आप स्क्रीनिंग टेस्ट पास करते हो, जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा कि यूपीएससी में कैसे होता है कि पीटी होती है उसके मार्क्स नहीं ऐड होते हैं, मेंस के मार्क्स ऐड होते हैं और इंटरव्यू के मार्क्स ऐड होते हैं। तो यहाँ पर भी ये पीटी है, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है, प्रारंभिक परीक्षा है, तो प्रारंभिक परीक्षा का मार्क्स ऐड नहीं होगा, ध्यान रखिए, ये सिर्फ स्क्रीनिंग टेस्ट है। यही चीज समझना बहुत जरूरी है। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, अब देखिए क्या होगा, अगला स्टेज क्या है, सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट, यानी कि विषय के ऊपर। ठीक है, विषय के ऊपर क्या है, टाइम ड्यूरेशन मिलेगा 3 घंटे का, 3 घंटा का मतलब हो गया 180 मिनट। ठीक है, टोटल मार्क्स कितने होंगे, 150 मार्क्स होंगे, 150 number. Medium of examination will be as below, क्या होगा, अब देखिए मीडियम क्या होगा, only in English language, same वही रहेगा जितने भी इंग्लिश में पीटी में हुए थे, आपको सिर्फ इंग्लिश में लिखना होगा आंसर, या आप अपना आंसर लिख सकते हैं हिंदी में भी, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन सिर्फ इंग्लिश में रहेगा, ध्यान रखिए, हिंदी में नहीं मिलेगा। अगर आपका बॉटनी है, कंप्यूटर साइंस है, डिफेंस स्टडीज है, एनवायरमेंटल साइंस है, केमिस्ट्री है, होम साइंस है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, जूलॉजी है, तो आपको क्वेश्चन सिर्फ इंग्लिश में मिलेगा। You are free to write in any of the language, whether it is Hindi और इंग्लिश। यही दो भाषाएं मान्य होती हैं, बाकी अगर कोई दूसरा सब्जेक्ट का एग्जाम होगा तो वो सब्जेक्ट आपको लिखना पड़ेगा। ठीक है, बात समझ में आई। इसके बाद देखिए बाइलिंगुअल किसका होगा, तो बाइलिंगुअल में हो जाएंगे सेम वही है, कॉमर्स हो गया, सेम वही है, कॉमर्स हो गया और इकोनॉमिक्स हो गया, फाइन आर्ट्स हो गया, मास कम्युनिकेशन हो गया, geography हो गया, आपको दोनों ही भाषाओं में ये मिलेगा। ठीक, फिर हिस्ट्री हो गया, म्यूजिक हो गया, physical education, political science, psychology, philosophy and tourism. जो पीटी में था बाइलिंगुअल वही मेंस में भी आपको बाइलिंगुअल मिलेगा। हिंदी में भी क्वेश्चन मिलेंगे, इंग्लिश में भी क्वेश्चन मिलेंगे, आप लिख सकते हैं दोनों लैंग्वेजेस में। दोनों लैंग्वेज मतलब आप किसी भी एक भाषा में लिख सकते हैं, हिंदी में या फिर इंग्लिश में क्वेश्चन रहेंगे। बाकी जो लैंग्वेज के सब लैंग्वेज का एग्जाम होगा, इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत और पंजाबी, वो आपके उसी लैंग्वेज में दिए जाएंगे। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। अब जरूरी चीज क्या है, तीसरा स्टेज आता है इंटरव्यू यानी कि वाइवा वॉइस, ये फाइनल स्टेज है। अब इसमें क्या होगा, the weightage of the interview will be 12.5%। बहुत कम वेटेज रखा गया है इसका, सिर्फ 12.5%। तो अब ये ध्यान रखने वाली बात है कि आपका जो मेंस का एग्जाम है उसके नंबर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, उसी के मार्क्स के बेस पर आपका सिलेक्शन होगा भी और नहीं भी होगा, तो ये हमें ध्यान रखना है। The final merit list will be prepared by adding the marks of subject knowledge test and interview और वाइवा वॉइस। यानी कि जो मेंस होगा, मेंस यानी कि जो सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट है, मेंस प्लस जो आपका इंटरव्यू है, इंटरव्यू ऐड हो जाएगा और मेंस ऐड हो जाएगा, और इसी से क्या होगा, आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है, सिलेक्शन करवाया जाएगा। तो ये हो गया परीक्षा का प्रारूप। ठीक, क्या हो गया, परीक्षा का प्रारूप। आपको ये समझ में आया कि परीक्षा का प्रारूप कैसा है। परीक्षा का प्रारूप बिल्कुल यूपीएससी की तरह है, यानी आपका पीटी होगा, 100 क्वेश्चन होंगे, नेगेटिव मार्किंग होगी। क्या होगा, नेगेटिव मार्किंग होगा, कितना, वन बाई फोर्थ, यानी कि 0.25% कटेगा आपका, कटेगा मतलब क्वेश्चन का अटेम्प्ट करना ही करना है। मुख्य परीक्षा होगी, फिर इंटरव्यू होगा और टोटल नंबर के ऊपर आपका सिलेक्शन होगा, बिल्कुल यूपीएससी के पैटर्न पर, एकदम हूबहू, कुछ भी ना इधर ना उधर। सब्जेक्ट नॉलेज में सिर्फ आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, कुछ भी दूसरे चीज से नहीं रहेगा। स्क्रीनिंग टेस्ट की बात करते हैं हम, जो सबसे इंपॉर्टेंट है सिलेक्शन के लिए, जो हमें समझना होगा कि जो स्क्रीनिंग टेस्ट है, ठीक है, जो स्क्रीनिंग टेस्ट है अभी तक इसका कोई सिलेबस प्रिस्क्राइब्ड नहीं दिया गया है। ठीक है, अभी तक कोई इसका सिलेबस प्रिस्क्राइब्ड नहीं आया है। वो आगे कहते हैं कि the syllabus of, है ना, देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर, मैंने मार्क किया हुआ है, सब्जेक्ट वाइज सिलेबस। अगर सब्जेक्ट वाइज सिलेबस है, is being uploaded separately on HPSC's website. HPSC की वेबसाइट पे इसका सिलेबस सेपरेटली अपलोड किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर फिर भी लिखा गया है कि स्क्रीनिंग टेस्ट में क्या होगा ये अभी तक मेंशन नहीं किया गया है। क्या उसमें हिंदी ग्रामर आएगा, इंग्लिश ग्रामर आएगा, जीके आएगा, साइंस आएगा, कंप्यूटर आएगा या रिसर्च आएगा, क्या आएगा ये अभी तक मेंशन नहीं किया गया है। लेकिन जनरली जो स्क्रीनिंग टेस्ट होता है वो एक तरीके से पीटी बेस आप देखेंगे तो उसमें जीएस जरूर होगा। जीएस में क्या होता है, geography होता है, एनवायरनमेंट होता है, इकोलॉजी होता है, हिस्ट्री होता है, पॉलिटी होता है, करंट अफेयर होता है। ये मेजर चीजें हैं। अब उसमें मैथमेटिक्स डाल दे, उसमें लॉजिकल रीजनिंग डाल दे, मैथमेटिकल रीजनिंग डाल दे, हिंदी ग्रामर डाल दे, कंप्यूटर डाल दे, या और भी कोई सब्जेक्ट जो एक तरीके से स्क्रीनिंग टेस्ट में कैंडिडेट्स के लेवल ऑफ नॉलेज को टेस्ट करने के लिए रखा जाता है।
इसके बारे में भी जब जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मैं डिटेल वीडियो बनाऊंगा, मैं आप लोग को बताऊंगा कि क्या-क्या चीजें इसमें कवर होने वाली हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई आपके सिलेबस की जो वहां पर अभी अपलोड होगा, अभी अपलोड हुआ नहीं है। सबसे जरूरी बात गाइस देखिए ये है कि आपको जो वेतन दिया जाएगा वो ग्रेड टू का होगा। देखिए साफ साफ लिखा हुआ है ग्रुप बी सर्विस है ये, ठीक है। Group B service Haryana higher education college cadre है ना, ग्रुप बी सर्विस है, जिसमें आपकी सैलरी 57,700 से लेकर के 1,82,400 रुपीस तक जाएगा। ज्वाइनिंग के टाइम पे आपको लगभग इतना अमाउंट मिलेगा, प्लस और भी इमोल्यूमेंट्स होते हैं, भत्ते होते हैं जो उसमें जुड़ जाते हैं, तो सैलरी बढ़ जाती है। जब एग्जाम हो जाएगा तब सैलरी के ऊपर भी चर्चा कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब जानने की कोशिश करते हैं कि और क्या-क्या चीजें हैं जो आपको जाननी चाहिए। एज लिमिट क्या है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मिनिमम एज लिमिट 21 ईयर होना चाहिए, मिनिमम 21 वर्ष होना चाहिए मिनिमम, न्यूनतम। और मैक्सिमम कितना लिखा हुआ है, 42 ईयर, यानी कि 42 वर्ष के अगर आप हैं, लेकिन डेट ध्यान रखिए 15/7/2024 तक, 15/7/2024 तक, 15 डेज बिफोर द नोटिफिकेशन, तो 15 जुलाई तक ही आपका एज लिमिट काउंट किया जाएगा। अगर आप इसके बाद ओवर हो गए तो काउंट नहीं किया जाएगा। तो 21 वर्ष न्यूनतम और मैक्सिमम कितना है, 42 वर्ष। इसके बाद देखिए रिजर्वेशंस रखी गई हैं, रिलैक्सेशन है एज का, ये सारा आप लोग पढ़ लीजिएगा क्योंकि इसमें सारे कैटेगरीज के और बाकी चीज़ों के रिलैक्सेशन है, बहुत बड़ी लिस्ट है ये, ठीक है। इसमें रिलैक्सेशन 5 साल का दिया गया है, 5-5 साल का मिलता है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं उन सबको भी मिलता है। रिजर्वेशन अगर आपका है, रिजर्व कैटेगरीज में आते हैं तो बेशक आपको यहाँ पर दिया जाएगा। इसमें लिस्ट बनाई गई है, है ना, creamy layer, non creamy layer का बनाया गया, ईडब्ल्यूएस का बनाया गया, सबके लिए बनाया गया, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा डिटेल में कि इसमें क्या होगा अपने अकॉर्डिंगली, जैसे आपकी नीड है उसके अकॉर्डिंगली। आगे हम बढ़ते हैं, देखिए एज रिलैक्सेशन का काफी बड़ा इसमें क्लॉज दिया गया है। एप्लीकेशन फी की बात कर लेते हैं। देखिए एप्लीकेशन फी आपको पता ही, क्लोजिंग डेट है 27 अगस्त है, शाम को 5 बजे तक, तो आपको फॉर्म भरना है। जनरल कैंडिडेट जो मेल कैंडिडेट हैं जनरल कैटेगरी के, including dependent of son of ex serviceman of Haryana, male for candidate of backward classes belonging to the creamy layer and male candidates for all categories of other states, आप लोगों को एक हजार रुपए फीस जो है वो भरनी पड़ेगी, एक हजार रुपए। इसके अलावा फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कितना है, ढाई सौ रुपए है। फीमेल कैंडिडेट जो जनरल कैटेगरीज की हैं, आप लोगों को सिर्फ ढाई सौ रुपए देना है। आप अपने पॉकेट मनी से भी इस एग्जाम के फी को भर सकते हैं, ठीक है। बड़ी अच्छी बात करी है हरियाणा गवर्नमेंट ने इस चीज़ को लेकर के, हरियाणा आयोग ने, ठीक। इसके अलावा जो मेल एंड फीमेल कैटेगरीज के हैं, जो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं, उन लोगों के लिए भी दो सौ पचास रुपये का प्रावधान फीस में रखा गया है। तो फीस काफ़ी कम है, सिर्फ जनरल कैंडिडेट में भी एक हज़ार है, बहुत कम फीस है ये, ये फीस बहुत कम है। उत्तर प्रदेश में दो हज़ार ढाई हज़ार लगते हैं, राजस्थान में भी काफ़ी फीस रखी जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए भी ढाई सौ रुपये है ई डब्ल्यू एस कैटेगरीज के लिए। और जो भी पर्सन जो है डिसेबल पर्सन हैं, फोर्टी परसेंट डिसेबिलिटी है, उनको कोई फीस देने की ज़रूरत नहीं है, आपके लिए ये एग्ज़ाम फ्री है, आप आराम से एग्ज़ाम दीजिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा और भी इसमें कई सारे प्रोविजंस हैं, आप देखिएगा, ये नोटिफिकेशन आप लोग के पास होगा ही, इसमें सारा चीज़ दिया गया कि जब आप फॉर्म भरेंगे तो कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट होना चाहिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं। ठीक है, तो मैंने आपको जो बड़ी-बड़ी मोटी-मोटी बातें हैं वो सारी बातें मैंने आपको बताई हैं कि आपको क्या करना है एग्जाम में, स्क्रीनिंग टेस्ट क्या है, मेंस कैसे होगा, इंटरव्यू वगैरह कैसे होगा, इसके ऊपर हमने चर्चा किया। अभी हम चर्चा करने वाले हैं तैयारी कैसे करनी है इसकी, आपको आपको तैयारी कैसे करनी है इस Haryana public service commission exam assistant professor की। अगर आपका सब्जेक्ट geography है तो उसके लिए AKJ Academy आप सभी लोगों के लिए स्पेशली इस एग्जाम के लिए हरियाणा असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम के लिए बैच लेकर के आ रहा है। AKJ Academy के एप्लीकेशन पे आप लोगों को हरियाणा असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम का करवाया जाएगा। आपके मन में प्रश्न होगा कि कैसे करवाया जाएगा। देखिए, एग्जाम का पैटर्न तीन है, मैंने आपको बताया कि एग्जाम जो है वो थ्री कैटेगरी में होगा, आपको पता ही है, मैंने पहले ही बताया। पहला तो होगा पीटी स्क्रीनिंग टेस्ट, इसके बाद होगा मेंस सब्जेक्ट का, फिर इसके बाद क्या होगा आपका इंटरव्यू होगा। ठीक है, इंटरव्यू होगा। ये पूरी तैयारी हम लोग करने वाले हैं आने वाले समय में। ठीक है, पूरी तैयारी। मेंस में आपका सब्जेक्ट नॉलेज पूरा हम लोग पढ़ाएंगे, ठीक है, मैं पढ़ाऊंगा, दिव्यांशु सर रहेंगे, ताकि हम लोग इसको अच्छे से लिमिटेड टाइम में कवर कर सकें, राइट। इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो इसमें बेसिकली क्या रहेगा कि मेंस में पूरा सब्जेक्ट आपको तैयार करवाया जाएगा, बिल्कुल जैसे आंसर राइटिंग होती है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करवाएंगे हम लोग आपको, आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे, आप आंसर करेंगे, हम चेक करेंगे और उसमें आपके मार्क्स भी आपको दिए जाएंगे ताकि आपको पता चले कि आपकी तैयारी चल कैसी रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें इंटरव्यू फेज की, तो ये मेंस में क्वालिफाई होने के बाद ये भी हम लोग प्रोवाइड करेंगे अपने एंड पे। ठीक है, लेकिन बात अगर पीटी की करें तो पीटी का देखिए अभी कोई सिलेबस नहीं आया है। मेंस का सिलेबस तो देखिए UGC NET के पैटर्न पे रहेगा, हंड्रेड परसेंट UGC NET के पैटर्न पे रहेगा, वही सब कुछ आपसे पूछा जाएगा। पिछला एग्जाम भी हरियाणा का जो हुआ था वो UGC NET के पैटर्न पर ही हुआ था। ठीक, तो पीटी का भी कुछ हमारे पास डेटा नहीं है, सिलेबस क्या होगा कैसा होगा, जैसे ही उसका डेटा आ जाता है कि क्या-क्या चीज़ें होंगी, हम उसकी भी तैयारी करवाएंगे आपके लिए, स्पेशली उन सभी स्टूडेंट के लिए जो पीटी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि पीटी एग्जाम सबके लिए कॉमन रहेगा, किसी भी एक सब्जेक्ट के लिए नहीं होगा, वो पूरे सब्जेक्ट के स्टूडेंट के लिए क्या रहेगा, कॉमन रहेगा। बिल्कुल वैसे इसे यूपीएससी करवाता है प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशंस, ठीक है। तो ये कोर्स है, ये बैच है, अभी फिलहाल के लिए हमने इतना रखा है कि आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं, जिसमें आपका सब्जेक्ट का तैयारी स्टार्ट हो चुका है। पढ़ना तो है ही, क्योंकि मेरिट तो उसी के बेस पर बनेगा, तो सब्जेक्ट की तैयारी के लिए हमने ये बैच स्टार्ट जो है हम इसको कर रहे हैं। आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। आप आज से ही हरियाणा असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम के लिए AKJ Academy पे जुड़ सकते हैं। कंप्लीट हम बाइलिंगुअल क्लासेस आपको प्रोवाइड करेंगे, बाइलिंगुअल कंटेंट आपको मिलेगा, हिंदी में अलग मिलेगा, इंग्लिश में अलग मिलेगा, आप किसी भी तरीके से उसको पढ़ सकते हैं। इसके अलावा हम जैसे जैसे आगे बढ़ते रहेंगे प्रिंटेड मटेरियल भी प्रोवाइड करेंगे, बिल्कुल कॉपी की तरह जैसे बुक्स होती हैं बिल्कुल वैसा आपको प्रिंटेड मटेरियल मिलेगा। जो मेरी Horcrux of Geography book है बिल्कुल वैसा ही आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, ठीक है। तो ये इसमें आपको कंप्लीट लाइव क्लासेस मिल जाएंगी और हर लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगा। हर टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे, पोल वगैरह सब कुछ अवेलेबल रहेगा। तो पीटी के लिए भी तैयारी हम बिल्कुल शुरू करेंगे जैसे उसका एक सिलेबस आ जाता है कि हाँ ये ये सब्जेक्ट्स हमें पढ़ने हैं। तो AKJ Academy Haryana assistant professor के लिए कोर्स लेकर के आया है, आप सभी लोग जुड़ सकते हैं। हमारे नंबर पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं फॉर मोर डिटेल्स, ठीक है। मेरा नंबर यहाँ पर आपको दोनों मेंशन मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी नंबर वगैरह दिए गए हैं। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको डाउनलोड करना है AKJ Academy app, Play Store पर जाना है। अगर आप iOS user हैं तो आपको जाना है ऐप स्टोर पे और वहां पर लिखना है माई इंस्टीट्यूट, और my institute पे जाकर के आपको क्या मिल जाएगा, AKJ Academy मिल जाएगा। My institute पे आप जाएंगे, ठीक है, my institute पे आप जाएंगे तो आपको वहां पर एक कोड डालना है XZWOU और इंस्टॉल कर लेना है। इसके अलावा अगर आप UGC NET की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों एग्जाम के लिए हमारे पास बैच है, दिसंबर फाउंडेशन का हो गया, जून फाउंडेशन हो गया, इसके लिए भी कोर्सेज हम चला रहे हैं AKJ Academy पे। यहाँ पर क्लासेस आपको रेगुलर मिलती हैं, चार से पांच क्लासेस डेली होती हैं, लगभग छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसकी फीस है दोनों सब्जेक्ट की, paper 1 पेपर टू की भी। लेकिन हम बात करें अगर हरियाणा की, तो हरियाणा का देखिए पूरा डिटेल यहाँ पर है, हरियाणा असिस्टेंट प्रोफेसर का। इसके पहले भी हमने बैच चलाया था, बहुत सारे स्टूडेंट ने पढ़ा था उसमें। अभी फिलहाल चूंकि पैटर्न चेंज हो गया है तो यहाँ पर आपके लिए स्पेशली हम लोग सब्जेक्टिव नॉलेज के लिए पूरी तैयारी करेंगे, जो कि मेरिट उसी पे बनेगा, ध्यान रखिएगा। पीटी की तैयारी भी करेंगे जैसे ही उसका कोई सिलेबस आ जाता है। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा।
वीडियो में कोई भी डाउट है, कुछ भी आपको लगा कि ये नहीं समझ में आया, आप कमेंट जरूर करिए, हमें बताइए कि क्या आपको पूछना है, क्या आपको नहीं समझ में आया, कोई आपका डाउट है रिलेटेड टू एप्लीकेशन या कोई भी क्वालिफिकेशन से रिलेटेड। ठीक है, वीडियो को शेयर जरूर करिए दोस्तों को, सबको बताइए कि हरियाणा में वैकेंसी आई हुई है, तैयारी करना है, पढ़ाई करना है, चाहे खुद से करिए चाहे कहीं भी पढ़ाई करिए, लेकिन सिलेक्शन आपको लेना पड़ेगा। क्यों लेना पड़ेगा? क्योंकि ध्यान दीजिए, अभी सिलेक्शन नहीं लेंगे तो इलेक्शन सर पे है, इलेक्शन बीत जाएगा तो पांच साल इंतजार करना पड़ेगा। ठीक है, यही हाल लगभग सभी भारतीय राज्यों में है, तो इलेक्शन में ही सिलेक्शन लेना है। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया आप सभी लोगों का। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, take care, bye bye.